यदि आप लॉ पढ़ना चाहते हैं तो कहीं और क्यों जाना, हमारे ऐप को डाउनलोड करें और लॉ पढ़ें। नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। आज हम लोग एक महत्वपूर्ण विषय पर डिस्कशन करने वाले हैं और भारत की जुडिशियल पॉलिसी पर। मुझे लगता है कि हर एक व्यक्ति को ये बात जाननी चाहिए कि भारत में जुडिशियल सिस्टम में सुधार कैसे हो सकता है और जुडिशियल सिस्टम पर लोगों का विश्वास पुनर्जागृत कैसे हो। मेरा मानना है कि भारत में 80% लोगों का विश्वास जुडिशरी पर है, लेकिन उस 80% के बावजूद मैं देखता हूं कि जब भी कोई डिसीजन किसी के अगेंस्ट में चला जाता है, जनभावना किसी एक पार्टिकुलर ग्रुप के अगेंस्ट चला जाता है, तो वो जुडिशरी पर प्रश्न खड़े करना शुरू कर देता है और फिर वो जुडिशरी पर भी प्रश्न करना खड़े कर करके जुडिशरी को कटघरे में लाकर खड़ा करता है और इस लेवल तक चले जाते हैं कि जेएनयू में नारे लगने शुरू हुए कि अफजल हम शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल जिंदा हैं। तेरे कातिल जिंदा से मतलब था कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट था उनका फांसी का, और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट पर फांसी लगाई गई। तो ये हुआ कि तेरे कातिल जिंदा है का मतलब ये सुप्रीम कोर्ट जिंदा है, और इस लेवल तक भारत में विरोध हुआ। याकूब मेमन की जो फांसी की सज़ा हुई, उस सज़ा पर पूरे देश में पिटीशनें फाइल की गई, चीफ जस्टिस को लिखा गया, सुप्रीम कोर्ट को लिखा गया और राष्ट्रपति को लिखा गया और उनकी सज़ा माफ़ी और ये वो सब। और बाद में जब नहीं हो पाया तो हम शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल जिंदा हैं। इस समय विकास दुबे का केस चल रहा है। विकास दुबे पर हमने देखा कि पूरे देश भर में एक कातिल के लिए, एक दुर्दंड अपराधी के लिए जिसने मानवता की हत्या की हो, जिसने अपनी जाति, अगर जाति व्यवस्था पर लोगों ने प्रश्न खड़े किए, जिसने अपनी जाति के सबसे ज़्यादा लोग मारे हों और अपनी जाति के लोगों को इस प्रकार से माना मारा हो कि उन लोगों की, संतोष शुक्ला जैसे व्यक्तियों की हत्या की हो जिन्होंने कानपुर में मुसलमानों के अगेंस्ट में खड़े होकर हिंदुओं को बचाने का पूरा प्रयास किया हो और बड़ी शक्ति से वो लड़े हों वहाँ पर, उनकी हत्या जिस व्यक्ति ने की हो पुलिस स्टेशन में बैठकर, उसको उस समय सज़ा नहीं हो पाई। उसकी हत्या को लेकर बड़े प्रश्न खड़े किए, उसकी उसकी जो मृत्यु हुई उस पर बड़े प्रश्न खड़े किए गए, पुलिस की एक्शन पर बड़े प्रश्न खड़े किए गए। जब ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में किसी ने उस पर पिटीशन डाल दी और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन डालकर भी सुप्रीम कोर्ट इनकाउंटर फेक है और UTTER Pradesh पुलिस को सज़ा होनी चाहिए और बहुत सारी चीज़ें, उस पीआईएल में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने UTTER Pradesh सरकार को नोटिस इशू किया, UTTER Pradesh सरकार ने उसका जवाब दिया और वो सारे प्रश्न जो किसी एक न्यूज़ चैनल ने या कई न्यूज़ चैनल चला रहे थे जिनमें उन्होंने बहुत सारे प्रश्न खड़े किए थे, मैंने भी एक आशीष सिंह नाम का युवा पत्रकार को मैंने उसको इंटरव्यू दिया था और वो सारे जवाब जो मैंने दिए थे उस समय, वो सारे जवाब ऑनरेबल हाई कोर्ट में UTTER Pradesh सरकार ने भी बिल्कुल सेम वैसे के वैसे ही जवाब दिए। अगर आप चाहें तो उस इंटरव्यू को आशीष सिंह के साथ विकास दुबे के नाम से देख सकते हैं। दूसरा, राजस्थान में ये जो पिछला बवाल चल रहा है स्पीकर की भूमिका को लेकर, सचिन पायलट वर्सेस गहलोत, उसमें भी राजस्थान हाईकोर्ट में केस जा चुका है और उस पर सोशल मीडिया में लोगों ने प्रश्न उठाने शुरू कर दिए हैं कि ये जज साहब उनके साथी हैं, ये इनके साथी हैं और ये ऐसे हैं वैसे हैं, बहुत सारी चीज़ें। और फिर जुडिशरी पर प्रश्न खड़े। अब चूंकि जुडिशरी में जब केस जाएगा तो कोई एक ना एक पार्टी तो हारेगी और दूसरी पार्टी को विजय मिलेगी। जो हारती है वो जुडिशरी पर प्रश्न खड़े करना शुरू कर देती है और जो जीतती है वो जुडिशरी का गुणगान करना शुरू कर देती है, चाहे वो नेशनल लेवल पर पॉलिटिकल पार्टियों का रहे और चाहे वो किसी छोटे ग्रुप का रहे। और फिर जुडिशरी की भ्रष्टता के पता नहीं कहाँ से एविडेंसेस आने शुरू हो जाते हैं बहुत सारे, और वो प्रश्न खड़े करना शुरू कर देते हैं। इन सब का मुझे लगता है कि जुडिशरी की भूमिका पर प्रश्न पता नहीं हो ना हो, क्योंकि जुडिशरी जिस समय डिसीजन करती है उस समय एविडेंसेस के बेस पर करती है, लेकिन फिर भी जुडिशरी पर प्रश्न खड़े होते हैं तो उनके कुछ सोल्यूशंस मुझे लगता है ट्रांसपेरेंसी के रूप में दिए जा सकते हैं। हमारे सुप्रीम कोर्ट ने बहुत सारे जजमेंट ऐसे दिए हैं जिसमें उन्होंने कहा है न्याय होना ही नहीं चाहिए, न्याय दिखना भी चाहिए। तो अभी हमारे यहाँ मैं मान सकता हूँ कि न्याय हो रहा है, लेकिन न्याय दिखना भी चाहिए। इसके लिए आ, हमारे एक मित्र ऑस्ट्रेलिया से, उन्होंने मुझे दो तीन दिन से लगातार एक कुछ इनपुट्स दे रहे हैं कि जुडिशरी को लेकर क्या ये जो प्रश्न उठ रहे हैं भारत में इस समय विकास दुबे के इनकाउंटर को लेकर या और जो दूसरी समस्याएं चल रही हैं उनको लेकर जो प्रश्न उठे हैं, क्या उन प्रश्नों के जवाब ऑस्ट्रेलियन सिस्टम से नहीं लिए जा सकते? हालांकि वो सारे काम दीपक मिश्रा जी ने करने का प्रयास किया था जब ऑनरेबल चीफ जस्टिस वो इंडिया के हुआ करते थे। नतीजा ये निकला कि उनके खिलाफ महाभियोग कांग्रेस ले आई थी और वो महाभियोग ले जाकर उसने राज्यसभा में प्रस्तुत कर दिया और इस लेवल पर प्रस्तुत कर दिया कि दीपक मिश्रा जी, मुझे लगता है कि उस समय देखने में तो वो अपने आप को नहीं शो कर रहे थे, लेकिन जब हम कोर्ट में जाते थे तो लगता था कि नहीं, कहीं ना कहीं प्रभाव उनके ऊपर है कि उनके खिलाफ देश में एक माहौल बना हुआ है। क्या किया दीपक मिश्रा जी ने, वो अपने को याद करने की ज़रूरत है। पहले दो डिसीजन आए। एक डिसीजन फरवरी 2018 को आया। फरवरी 2018 को ऑनरेबल जस्टिस यू ललित के साथ दूसरे चीफ जस्टिस तो दूसरे जस्टिस के साथ था, और उस जजमेंट में उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड के रूप में एविडेंसेस को लेने के लिए 65 कैपिटल बी एविडेंस एक्ट, उसको लेकर उन्होंने स्वीकृति दी कि भाई किन किन कंडीशंस पर, किन किन बातों पर ये जो डिजिटल कॉपियां हैं वो ली जा सकती हैं, नहीं ली जा सकती। दूसरा फिर सितंबर 2018 में, हालांकि अप्रैल 2018 में ही महाभियोग उनके खिलाफ लाने की प्रयास शुरू हो गए थे, महाभियोग लाया गया था। अक्टूबर में तीन जजों की एक बेंच बैठी 2018 में, और उस तीन जजों की बेंच ने ऑनरेबल कोर्ट, मतलब तीन जजों की बेंच थी, honourable justice Khan Khanwilkar, honourable justice चंद्रचूड़ और चीफ जस्टिस दीपक मिश्रा जी। उन्होंने जो लैंडमार्क जजमेंट दिया, मुझे लगता है कि दो वर्ष लगभग पूरे होते जा रहे हैं, हमारे यहाँ वो इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुआ है और बड़ा मुश्किल काम भी है। उन्होंने ये कहा कि कोर्ट की जो प्रोसीडिंग है वो ऑनलाइन हो सकती है। ऑनलाइन इन द सेंस कि कोई भी व्यक्ति वो सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट या डिफरेंट वेबसाइट्स जो सुप्रीम कोर्ट अप्रूव करे उन वेबसाइट्स पर लाइव उसकी टेलीकास्ट हो सकता है। और लाइव टेलीकास्ट के अलावा अगर एविडेंसेस लेने हों तो वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से एविडेंसेस भी लिए जा सकते हैं। जो लोग बहुत डिस्टेंस में हैं उनके उन, उनके वर्जन लिए जा सकते हैं, क्रॉस एग्जामिनेशन किया जा सकता है, ये सब कुछ हो सकता है। और ऑनरेबल जस्टिस खानविलकर ने कहा कि पायलट प्रोजेक्ट के रूप में सुप्रीम कोर्ट की जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचें हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जिसमें पांच जजेस की बेंच बैठती है और कॉन्स्टिट्यूशनल मामला माना जाता है, देश के बड़े सेंसिटिव मामले माने जाते हैं जिससे देश के एक एक व्यक्ति पर प्रभाव पड़ता है। उन्होंने कहा कि ये जो मामले हैं इनको डायरेक्ट ऑनलाइन दिखाए, लाइव दिखाया जा सकता है, इनकी रिकॉर्डिंग की जा सकती है, इसके केस लॉस हो सकते हैं और ये देश को बताया जा सकता है। पायलट प्रोजेक्ट के रूप में हमको शुरू करना चाहिए। जस्टिस चंद्रचूड़ ने भी इसका सपोर्ट किया और उन्होंने कहा कि नहीं, इसके लिए कमेटी बननी चाहिए और कैसे कैसे काम होगा उस पर काम आगे बढ़ना चाहिए। इन्हीं मामलों ऑस्ट्रेलिया से और ऑस्ट्रेलिया का जो जुडिशियल सिस्टम है उस जुडिशियल सिस्टम को भारत में बड़ा अप्रिशिएट किया जाता है। मैं आपको याद दिला दूं कि 1982 का SP Gupta versus Union of India का जो जजमेंट था, या हम जिसको जजेस ट्रांसफर केस वन कहते हैं, उस केस में उस समय के चीफ जस्टिस ने एक टिप्पणी की थी और उन्होंने कहा जब अपॉइंटमेंट ट्रांसफर पोस्टिंग में प्रश्न खड़े होते हैं जजेस के, तो क्यों नहीं हम ऑस्ट्रेलिया में जुडिशियल अपॉइंटमेंट बोर्ड या कमीशन के आधार पर भारत में इस प्रकार का एक तीसरा बोर्ड बना दें जो कि ना सरकार की भूमिका, ना सरकार उसमें भूमिका में हो, ना ही कोर्ट उसमें भूमिका में हो, और वो एक सेपरेट कमीशन हो, जैसे यूपीएससी रहता है, वो ना सरकार होता है ना वो थर्ड पार्टी होता है, वो थर्ड पार्टी होता है और वो एक इंडिपेंडेंट टाइप की बॉडी होती है जो IAS का सिलेक्शन करके देती है। तो क्यों ना हम जजेस के अपॉइंटमेंट के लिए एक अलग तीसरी ऑर्गन बना दें जो जैसे ऑस्ट्रेलिया में बैठती है और वो उसको बना दें, उसको अपॉइंट करें, और कंसल्टेशन उसमें सुप्रीम कोर्ट की भी हो, यानी कि कोर्ट की भी हो और सरकार की भी हो, वो नाम प्रपोज करेंगे, वो थर्ड वो एग्जाम लेंगे कि नहीं लेंगे, इंटरव्यू लेंगे, क्या करेंगे, जैसे यूपीएससी हमारे यहाँ करता है वैसा काम करेंगे। हालांकि उसके बाद उस जजमेंट को पलट दिया गया उन्नीस सौ निन्यानवे में, और हम एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड एसोसिएशन का जजमेंट लेकर आए जिसमें कहा गया कि नहीं, चीफ जस्टिस और उसकी कॉलेजियम ही फाइनल करेगी और वो जो तय करेगी वही सही है।
Advocate on record association two आया। 2014 में जब सरकार बैठी तो इसने नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन बनाया और कहा कि एक थर्ड पार्टी होगी, थर्ड ग्रुप बनेगा जिसमें सरकार और कोर्ट दोनों के नुमाइंदे होंगे और लीडर ऑफ अपोजिशन भी होगा, ताकि जजेस के अपॉइंटमेंट में कोई प्रश्न ना खड़ा कर सके। वो चैलेंज हो गया और चैलेंज होने के बाद पांच जजों की बेंच ने उसको कहा यह अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, जबकि 1982 में यही जजमेंट, यही आ, सुप्रीम कोर्ट ने प्रपोज किया था कि ऐसा एक जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन होना चाहिए ऑस्ट्रेलिया के तर्ज पर। अभी हमारी नवल जी से जब बात हुई तो उन्होंने बड़ा अच्छा रहस्य खोला। रहस्य क्या, वो ओपन प्रोसीडिंग पर है। मैंने भी फिर टीम से कहा कि ज़रा उसको आ, सर्च करो ऑस्ट्रेलिया में कैसे चलता है, और मुझे लगता है कि वो मॉडल भारत को अडॉप्ट कर लेना चाहिए। भारत में अगर मोदी सरकार और जो सरकारें हैं जो चाहती हैं कि ट्रांसपेरेंसी हर जगह हो, वो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर, कर सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया में क्या होता है, उन्होंने जो बताया और मैंने भी जो सर्च किया, और वो प्रोसीडिंग आप यूट्यूब पर भी देख सकते हैं कोर्ट की। उन्होंने कहा कि ऑस्ट्रेलिया में कोई भी ट्रिब्यूनल और कोई भी कोर्ट नीचे से लेकर फेडरल कोर्ट ऑफ ऑस्ट्रेलिया तक ऐसा नहीं होता कि कोर्ट प्रोसीडिंग रिकॉर्ड ना हो। यानी कि कोई भी प्रोसीडिंग जो कोर्ट में चलती है उस पर कैमरे लगे होते हैं, जहां पर प्रोसिक्यूशन खड़ा होगा, जहां पर डिफेंस खड़ा होगा, जहां पर विटनेस खड़े होंगे, जहां पर जजेस बैठे हुए हैं, जो ज्यूरी बैठी हुई है, सबके ऊपर कैमरे लगे होते हैं और उनकी सबकी रिकॉर्डिंग होती है और वो रिकॉर्डिंग फाइल के साथ पैक की जाती है। मतलब फाइल जो हमारी चली, हमने जो उसमें प्लेंट लगाई, डब्ल्यूएस लगाई, जो भी हमने प्रोसीडिंग ऑन पेपर्स करी, उसकी सारी की सारी कोर्ट में चलने वाली प्रोसीडिंग की भी एक रिकॉर्डिंग होती है और वो उस फाइल के साथ नत्थी रहती है। जब भी मामला अपील में जाएगा तो वो रिकॉर्डिंग भी साथ में अपील में जाएगी, ताकि अपीलिंग कोर्ट उसको फिर से देख ले कि नीचे हुआ क्या था। और अपीलिंग कोर्ट का काम ही ये होता है कि नीचे क्या आर्गूमेंट किए गए, उन आर्गूमेंट्स को कितना अप्रिशिएट जजेस ने किया और उतर अप्रिशिएट करके कितना उस बातों को लिखा। हमारे यहाँ एक बड़ा गंभीर सवाल लगाया जाता है, उसका कारण ये भी है कि हमारे एडवोकेट्स को ज़्यादा जानकारी नहीं होती कि बात किताबी कीड़े बन गए होते हैं और ज़्यादा और, और, और क्लरिकल जॉब ज़्यादा करते हैं, प्रैक्टिस कम। क्लरिकल जॉब मतलब जूनियर आता है, तारीख ले आओ, ये कर लाओ, वो लाओ, किताबों में बहुत कम घुसते हैं, मैटर्स में बहुत कम घुसते हैं। तो हमारे यहाँ भी ये एक बड़ी समस्या है कि हमने कोर्ट को एविडेंस दिए, कोर्ट ने रख लिए और रखने के बाद उसने कूड़े में फेंक दिया और हमारे जजमेंट में उसने वो कंसीडर ही नहीं किया जो हमने वहां आर्गुमेंट किया था। बाद में हम अपील करते घूमते हैं।
तो क्यों नहीं वो इन कैमरा हो और वो प्रोसीडिंग की मैंने दिया था कि नहीं दिया था, मैंने कोई एविडेंस सबमिट किए थे कि नहीं किए थे, मैंने कोई रिटन आर्गूमेंट दिया था कि नहीं दिया, मैंने कुछ केसों का उसमें रेफरेंस दिया था कि नहीं दिया था, ये सारी चीज़ें रिकॉर्डेड होती हैं। अच्छा, इन चीज़ों की खास बात ये होती है कि जो पार्टी है ना, पार्टी इस रिकॉर्डिंग को अगर लेना चाहे, उसने जो अपना स्टेटमेंट दिया था, उसने कोर्ट के सामने बोला था, जो क्रॉस एग्जामिनेशन हुआ था, जो भी वहां पर हुआ था, पार्टी की ये पूरी की पूरी प्रोसीडिंग, पार्टी उसका जो एक पेमेंट रहता है, जैसे हम सर्टिफाइड कॉपी निकालते हैं कोर्ट से, वैसे एक सर्टिफाइड कॉपी इस डिजिटल रिकॉर्डिंग की हमको मिल जाती है। हम दोबारा उसको रिव्यू कर सकते हैं कि हमने क्या कहा था और कोर्ट ने क्या मिस कर दिया, और रिव्यू करने के बाद उसी रिव्यू के आधार पर हम एक रिव्यू पिटीशन डाल देते हैं या फिर रिवीजन डाल देते हैं या अपील डाल देते हैं वहां। तो वो उन्होंने जो सिस्टम बनाकर रखा है नीचे ट्रिब्यूनल से लेकर, ट्रिब्यूनल से मतलब हमारे यहाँ ट्रिब्यूनल्स में तो बहुत बड़ी समस्या है, जैसे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की जो कोर्ट बैठती है वो ट्रिब्यूनल होता है, एडीएम, एसडीएम, तहसीलदार, जमीनों की प्रॉपर्टियों का बड़ा चक्कर यहाँ रहता है, भूमाफियाओं का बहुत चक्कर रहता है, वो सारे ट्रिब्यूनल रहते हैं। इनको हम सबको ट्रिब्यूनल कहते हैं, ये कोर्ट नहीं होता। तो ट्रिब्यूनल की भी एक एक जिसमें भी पार्टी इफेक्ट होगी और कोई डिसीजन लिया जाएगा पार्टी के राइट एंड लाइबिलिटीज में, उसकी रिकॉर्डिंग होगी और वो उस फाइल के साथ नत्थी होगी रिकॉर्डिंग। तो ये जो पॉलिटिशियंस के द्वारा एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी को प्रेशर डालकर प्रोसीडिंग चेंज कर दी जाती है या जमीनों के डिस्प्यूट सॉल्व किए जाते हैं, बायस हो जाते हैं, ये सारी चीजें रुक सकती हैं। पूरे जहां जहां पर डिसीजन हो, जहां पर भी मेरे खिलाफ या मेरे फेवर में ऑर्डर होने वाला हो, वो सारी प्रोसीडिंग रिकॉर्डेड हो और उसकी रिकॉर्डिंग की कॉपी उसके साथ नत्थी मिले और पार्टी जब सर्टिफाइड कॉपी निकाले तो वो साथ में रिकॉर्डिंग की पेमेंट डालकर जो भी पेमेंट पड़ता है रिकॉर्डिंग की भी सर्टिफाइड कॉपी ले सकता है बोथ साइड की प्रोसीडिंग की। और अच्छा ये होता है वहां पर कि ये जो प्रोसीडिंग चलती हैं सुप्रीम वहां के फेडरल कोर्ट में या वहां के हाई कोर्ट में, इन प्रोसीडिंग्स को लॉ कॉलेजेस इंस्टीट्यूशंस भी निकाल लेते हैं और अपने यहाँ उसको प्ले करते हैं। जैसे मूट कोर्ट भारत में चलता है तो वैसे ही वो मूट कोर्ट के साथ उसको प्ले करते हैं, रियल टाइम वहां कैसे प्रोसीडिंग चल रही है ये कॉलेज में सिखा देते हैं, उसको कोर्ट में आने की जरूरत नहीं पड़ती। पढ़ते समय जो केस वो डिस्कस करने जा रहा है उस केस की एक बड़ा केस लॉज अगर उनके पास है आधा घंटा एक घंटे का, तो वो वहां से प्रोसीडिंग निकालते हैं और अपने यहां उसको केस लॉज के रूप में चलाते हैं कि ये मामला था, ये उसके फैक्ट थे और ऐसे प्रोसीडिंग चली, ये चार घंटे पांच घंटे दस घंटे की इसकी रिकॉर्डिंग है। तो उसमें बच्चा घुसता है, उससे उसको एक एक्सटेंसिव नॉलेज मिलती है। तो इससे दो तीन बड़े काम हो सकते हैं कि एक तो करप्शन को in case of legal system, चाहे वो एग्जीक्यूटिव फंक्शन हो, चाहे वो जुडिशियल फंक्शन हो, चाहे वो एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन हो, चाहे वो बाकी के ट्रिब्यूनल ग्रीन ट्रिब्यूनल जैसे हो, जहां कहीं भी डिसीजन हो उसकी एक डिजिटल कॉपी बननी ही बननी है।
आप अगर चाहें तो ये सारा कुछ दे सकते हैं ऑस्ट्रेलिया की साइट पर भी। ऑस्ट्रेलिया के जो कोर्ट्स की साइट है H court dot G O V dot U S U A S A U sorry H court यानी कि high court dot G O V dot Australia A U. और ये अगर फेडरल कोर्ट का उनका देखना चाहते हैं, F E B federal F E D federal court F E D court dot G O V dot A U, इस पर आप जाइए, आप देखिए उनकी वीडियो रिकॉर्डिंग्स मिलती हैं सारी, उसकी प्रोसीडिंग उन्होंने बना रखी है, सारा सिस्टम बना रखा है। तो मुझे लगता है जो विकास दुबे पर प्रश्न खड़े हो रहे हैं या जो और जो देश की प्रोसीडिंग चलती रहती हैं, उन प्रोसीडिंग्स पर जो प्रश्न खड़े होते हैं, उन प्रश्नों की सभी की डिजिटल रिकॉर्डिंग भारत में होनी चाहिए। ऑनरेबल जस्टिस दीपक मिश्रा का जो जजमेंट है 2018 का, उस जजमेंट को भारत में लागू कर देना चाहिए, भले ही पायलट प्रोजेक्ट के रूप में कुछ शुरू करें। और इस समय तो अपॉर्चुनिटी भी है कि कोविड नाइन्टीन के टाइम पर सारी ऑनलाइन प्रोसीडिंग ही जितनी भी चल पा रही हैं वो सारी ऑनलाइन चल रही हैं। तो मुझे लगता है कि क्यों ना मैं अपने जूनियर्स को लेकर जाता हूं कि कोर्ट में चलो भाई प्रोसीडिंग आपको दिखाएं, आप प्रोसीडिंग देखो, वहां सीखो। तो वो प्रोसीडिंग कोर्ट में भीड़ लगती है और भीड़ की वजह से कोर्ट में समस्याएं खड़ी होती हैं। तो क्यों नहीं हम अब भविष्य में ये कर लें कि जो आर्गुइंग लॉयर है वही कोर्ट में जाएगा, बाकी सबको ये प्रोसीडिंग की कॉपी देखने को मिल जाएगी और वो कॉपी देख देख कर अपना ज्ञानवर्धन कर सकता है। और इवन लाइव स्ट्रीमिंग भी की जा सकती है कोर्ट रिकॉर्डिंग की। पार्लियामेंट की लाइव स्ट्रीमिंग हो सकती है लोकसभा और राज्यसभा चैनल बनाकर, तो हमारे सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और कोर्ट्स की प्रोसीडिंग क्यों नहीं हो सकती? सारी विधानसभाओं की लाइव प्रोसीडिंग चलती है, लोकसभा की, राज्यसभा की, और बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशनें हैं जिनकी अपने चैनल बनाकर हमने लाइव प्रोसीडिंग चलाई है। तो क्यों ना सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और जो दूसरे कोर्ट्स हैं, खासतौर से सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स हैं, उनकी साइटें बनाकर उन पर लाइव प्रोसीडिंग्स हर एक कोर्ट की चलाई जाए। बच्चे सीखेंगे, ट्रांसपेरेंसी आएगी। जजेस के अंदर अगर कभी भी कोई भावना पैदा होती है तो उसको करने से पहले, वो डिसीजन लेने से पहले ये सोचेगा कि लाइव स्ट्रीमिंग चल रही है या मेरी रिकॉर्डिंग चल रही है, कल को मैं भी कटघरे में खड़ा हो सकता हूँ, मेरे पर भी प्रश्न खड़े हो सकते हैं। तो मुझे लगता है कि इस विषय पर हमको काम करना चाहिए ताकि इस प्रकार के प्रश्न भारत में ना खड़े हों। और जुडिशियल जुडिशियल ट्रांसपेरेंसी, अभी तक जुडिशियल एक्टिविज्म की चर्चाएं हम करते रहे, लेकिन उन चर्चाओं में ये भी हो गया कि जुडिशियल एक्टिविज्म के चक्कर में जुडिशरी भी किसी न किसी पार्टी का फेवर कभी-कभी करने लग गई, ऐसा लोगों का कहना है। लेकिन आ, मुझे लगता है कि अगर इस प्रकार की ट्रांसपेरेंसी है तो किसी के कहने का कुछ बचेगा नहीं।
और अगर हमें अपील में भी जाना है तो हम वहीं से आर्गूमेंट पब्लिक मीडिया में उठाने से अच्छा है वही जो पूरी पिक्चर है वो उठाकर हम हायर कोर्ट में दे दें और हायर कोर्ट में उसकी प्रोसीडिंग चलाएं, अच्छा रहेगा। तो मुझे लगता है कि इस विषय पर भारत को काम करना चाहिए और हम सबका ये कर्तव्य बनता है कि भारत सरकार को इतना प्रेशराइज करे कि वो इतने फंड निकाले या इस तरह की व्यवस्थाएं करे कि सारे कोर्ट डिजिटलाइज हो जाएं, नहीं तो केंद्रीय सरकार उस पर कानून बनाए, राज्य सरकारें अपने अपने यहाँ कोर्ट्स के लिए कानून बनाएं, फंड प्रोवाइड करवाएं और ये सारी चीज़ें ट्रांसपेरेंसी की तरफ बढ़ें ताकि मैनिपुलेशन के कोई भी कार्य है वो सब रोका जा सके। Thank you.
इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि लॉ स्टूडेंट्स को, लॉयर्स को और आम आदमी जो लॉ जानना चाहता है वो पेड प्लस फ्री क्लासेस का लाभ ले सकता है।